हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूं आपके लिए फिर से आज एक न्यू वीडियो। तो जो मेरी वीडियो लास्ट टाइम मैंने डाली थी यथार्थवाद क्या होता है, आज उसका हम सेकंड पार्ट डिस्क्राइब करने वाले हैं यथार्थवाद के रूप। तो ये वीडियो उसी वीडियो का दूसरा पार्ट है। तो जो पहली वीडियो जिन लोगों ने नहीं देखी है उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी या आई बटन में उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं या मेरी प्लेलिस्ट में भी जाके आप चेक कर सकते हैं, B.Ed की फुल प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो जो लोग भी अभी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है, welcome to my YouTube channel sociology notes, जहां पर आपको मिलती है sociology notes related proper videos और B.Ed notes related proper videos. यहाँ मैं सारे जो नोट्स आपके साथ शेयर करती हूँ खुद अपने आप बनाकर या अपने बने हुए नोट्स आपके साथ शेयर करती हूँ। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं और अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करिए और अपना एक प्यारा सा कमेंट देकर ज़रूर जाया करिए मेरे मोटिवेशन के लिए, ताकि आपका जो सपोर्ट है वो मुझे पता लगे कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं, आपके लिए हेल्पफुल होती हैं कि नहीं। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। यथार्थवाद के रूप। यथार्थवादी विचारधारा चार रूपों में देखी जाती है: मानवतावादी यथार्थवाद, सामाजिक यथार्थवाद, ज्ञानेंद्रिय यथार्थवाद, नव यथार्थवाद। ठीक है, तो मानवतावादी यथार्थवाद क्या होता है? मानवतावादी यथार्थवाद के अनुसार मनुष्य के जीवन का मुख्य उद्देश्य सुख व समृद्धि की प्राप्ति है। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए प्राचीन रोम व यूनानी साहित्य का अध्ययन आवश्यक है। यथार्थवादी प्रारंभ से इसके अंतर्गत भाषा और साहित्य पर विशेष बल देते थे, परंतु वर्तमान में यह मानव की गरिमा को महत्वपूर्ण स्थान देते हैं। उनके अनुसार मानव की इच्छाओं, भावनाओं, प्रेरणाओं व उपेक्षाओं को सर्वोच्च स्थान देना चाहिए, क्योंकि भाषा और साहित्य केवल मानव को सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने में उच्च सक्रिय भूमिका निभाते हैं। मानवतावादी यथार्थवाद के प्रतिमा प्रतिमात्मकों में इरेस्मस, रेवेल्स और जॉन मिल्टन का नाम महत्वपूर्ण स्थान है। और इरेस्मस की मुख्य पुस्तक सिस्टम ऑफ स्टडी में मानवतावादी यथार्थवाद का व्याख्या की गई है। नेक्स्ट आता है हमारा यथार्थवादी समाजवादी यथार्थवाद। तो समाजवादी यथार्थवाद पुस्तकीय शिक्षा की यथार्थवाद समाजवादी यथार्थवाद बात पुस्तकीय शिक्षा की आलोचना करता है और बालक के स्वयं अनुभव द्वारा सीखने पर बल देता है। उनके अनुसार बालक को वही शिक्षा दी जानी चाहिए जो जीवन के लिए उपयोगी हो और व्यवहारिक हो। इस विचारधारा के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य जीवन का सुखी व सफल शिक्षा को सुखी व सफल बनाना होता है तथा मानव की सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति होने पर ही व्यक्ति सुखी व सफल जीवन व्यतीत कर सकता है। इस यथार्थवाद के प्रमुख समर्थक हैं लॉर्ड मेंटन और लॉक थे। इनके अनुसार सामाजिक यथार्थवाद को सामाजिक क्रियाओं व साहित्य वातावरण पर बल देना चाहिए ताकि व्यक्ति में आवश्यक सामाजिक गुणों का विकास किया जा सके। नेक्स्ट है हमारा ज्ञानेंद्रिय यथार्थवाद। इसके अंतर प्रवर्तक वैकॉन और रेटके और कैमिनिस और रिचर्ड म्यूल्स्टर म्यूलक्लेस्टर थे। इनके इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में ज्ञानेंद्रिय यथार्थवाद को विशेष महत्व दिया है। इस बात के अनुसार ज्ञानेंद्रिय द्वारा प्राप्त ज्ञान की सत्य ज्ञान होता है। इनका मानना था कि ज्ञानेंद्रिय प्रशिक्षण द्वारा प्राप्त ज्ञान ही वास्तविक शिक्षा पर आधार है। लस्कस्टर के मानव का मानना था कि समझने के लिए बुद्धि, याद करने के लिए स्मरण, ठीक है, और शक्ति निर्णय के लिए विवेक शक्ति आवश्यक है, परंतु इन सभी से प्राप्त ज्ञान तभी वास्तविक हो सकता है जब वो ज्ञानेंद्रिय द्वारा प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त किया जाए। नव यथार्थवाद, यह यथार्थवाद की नवीन विचारधारा है जिसका महत्व शिक्षा की अपेक्षा दर्शन व विज्ञान के क्षेत्र में अधिक होता है। नव यथार्थवादी विज्ञान व कला दोनों शिक्षा पर बल देते हैं बल देते हैं। नव यथार्थवादियों में वाइटहेड तथा रेजल का नाम रसेल का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। प्रसिद्ध दार्शनिक रस, रसक के अनुसार नव यथार्थवाद का वास्तविक योगदान उन पद्धतियों व निष्कर्षों को स्वीकार करने के लिए है जो भौतिकवाद के आधुनिक विकास से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट हमारा आता है हेडिंग यथार्थवाद और शिक्षा क्या है। यथार्थवादी पुस्तकें व शाब्दिक ज्ञान के विरोधी थे। उनका मानना था कि शिक्षा की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जो जीवन की वास्तविक परिस्थितियों और आवश्यकताओं को व्यक्ति से परिचित करा सके, जिसे पाकर व्यक्ति अपने जीवन के सुख साधनों में संचित करने में सफलता पा सके। अतः उनके अनुसार शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जिसके आधार पर व्यक्ति अपने वास्तविक जीवन के साथ साथ समन्वय कर सके। ठीक है, तो शिक्षा वाकई में ऐसी होनी चाहिए। यथार्थवाद शिक्षा के उद्देश्य देख लेते हैं। ज्ञानेंद्रियों का विकास करना, बालक को सुखी व सफल जीवन के लिए तैयार करें, बालक में वैज्ञानिक व कला के दृष्टिकोण का विकास करना, बालक को प्राकृतिक व सामाजिक पर्यावरण का ज्ञान कराना, बालक वास्तविक जीवन के लिए तैयार करना और मानसिक शक्तियों का विकास करना, व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करना। यथार्थवाद व पाठ्यक्रम। यथार्थवाद वह मानव यह मानता है कि शिक्षा मनुष्य को जीवन के लिए तैयार करती है, अतः पाठ्यक्रम में उन सभी विषयों व क्रियाओं को सम्मिलित किया जाना चाहिए जिसका संबंध मानव के जीवन को सुखी बनाने से होता है। यथार्थवाद पाठ्यक्रम का निर्धारण निम्न सिद्धांतों के आधार पर करने पर बल देते हैं, जैसे कि उपयोगिता का सिद्धांत, पाठ्यक्रम मनुष्य को ध्यान रखकर उनकी उपयोगिता के अनुसार तैयार किया जाना चाहिए। व्यवस्था का व्यवसाय का सिद्धांत, व्यापकता का सिद्धांत, मनोविज्ञान का सिद्धांत, सामाजिक सामाजिकता का सिद्धांत, सह संबंध का सिद्धांत, मतलब सभी विषयों से उनमें आपस में कनेक्शन होना चाहिए, जिसको हम सहसंबंध कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है कि पाठ्यक्रम के विषय। तो उपरोक्त सिद्धांतों को ध्यान में रखने के बाद, यानी कि उपरोक्त सिद्धांतों को जानने के बाद यथार्थवाद पाठ्यक्रम में भाषा और साहित्य, उद्योग व व्यवसायिक के लिए आवश्यक ज्ञान, डॉक्टर, इंजीनियर आदि इन सबके भौतिक विज्ञान, रसायन, जीव, वनस्पति विज्ञान, राजनीतिक शास्त्र और अर्थशास्त्र, गृह विज्ञान, बाल मनोविज्ञान, स्वास्थ्य विज्ञान, इतिहास, भूगोल, धर्म, नक्षत्र विज्ञान आदि विषयों को स्थान देने की बात करता है। तो फ्रेंड्स, अभी मेरी वीडियो थोड़ी लेट हो गई थी बिकॉज़ क्योंकि मेरी छोटी बेटी जो है क्यारा, उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी। वन वीक उसकी तबीयत ख़राब रही, उसको फीवर था, कोल्ड था, जिस वजह से थोड़ा वीडियो डिले हो गई। उसके बाद अभी वो ठीक है और अभी सब कुछ ठीक है, तो इसलिए अब मैं वीडियो कंटिन्यू कर रही हूँ। तो आई होप आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करेंगे। और मेरा नेक्स्ट चैनल जो कि है लाइफ की बात नेहा के साथ, उसको भी आप सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ भी आप आइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। वहाँ पे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मुझे उस चैनल पर भी, तो मेरा सपोर्ट कीजिए। और आप जैसे सभी सब्सक्राइबर, सभी व्यूअर्स जो कि मेरी फैमिली बन चुके हैं, वहाँ पर भी आप मुझे उतना ही प्यार दीजिए। मेरी वहाँ पर भी वीडियोज़ आती हैं, जब मुझे टाइम मिलता है आप लोग साथ जो भी मैं शेयर करना चाहती हूँ उस वीडियो पर, उस चैनल पर करती हूँ। पाठ्यक्रम में सम्मिलित क्रियाएं उपयुक्त विषयों को बालक उचित प्रकार से समझ सकें, इसलिए यथार्थवादियों ने पाठ्यक्रम में विषयों के विषयों से संबंधित क्रियाओं जैसे खेलकूद, व्यवसाय, सेमिनार, भ्रमण, वाद विवाद, साहित्यिक क्रियाएं, सामाजिक क्रियाएं, स्काउटिंग गाइड, प्राथमिक चिकित्सा की क्रियाएं, व्यावसायिक क्रियाएं जैसे टाइपिंग, शॉर्ट हैंड, बढ़ई, लुहार आदि की क्रियाओं को भी पाठ्यक्रम में स्थान देने की बात कही है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा यथार्थवाद और अनुशासन कैसा होना चाहिए। तो यथार्थवाद सामाजिक वातावरण के साथ समायोजित तथा इसके समाज व विद्यालय का वातावरण उत्तम रखते हुए समाज के वातावरण नियमों द्वारा अंतःप्रेरित आत्म आत्म अनुशासन पर बल देता है। अतः यथार्थवाद विद्यालय व समाज को एक ऐसा संगठन मानता है जहां बालक स्वयं आत्म अनुशासन में रहना सीख जाता है। यथार्थवादी दंड द्वारा अनुशासन स्थापित करने का विरोध करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा यथार्थवाद और शिक्षक कैसा होना चाहिए। यथार्थवाद अध्यापक के महत्व को तो स्वीकार करता है परंतु उसे मुख्य स्थान नहीं देता। यथार्थवादियों का मानना है कि अध्यापक ऐसा होना चाहिए जो बच्चों के सामने तथ्यों व क्रियाओं के उनके वास्तविक रूप में प्रस्तुत करे। मतलब जैसा तथ्य है, जैसा भी चीज़ है उसको वैसे ही रूप में वहाँ पे प्रस्तुत करे और उनके निरीक्षण और अनुभव करने तथा निर्णय लेने पर उनको अवसर प्रदान करे। ठीक है, तो ये था हमारा यथार्थवाद और शिक्षक। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे यथार्थवाद एवं छात्र, यथार्थवाद और विद्यालय। तो क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसलिए हम इसको नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तो उसकी थ्री वीडियोस हो जाएंगे इस चैप्टर की। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए और मेरे नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।